डियर स्टूडेंट्स, मैं Eklavya आज आपको interchange of affirmative and negative part 4 पढ़ाने जा रहा हूं। इसमें हम लोग affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज करेंगे और negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज करेंगे। affirmative सेंटेंस में प्रयुक्त, उपयोग किया गया, प्रयोग में लाया गया ओनली या एलोन को नन बट या नो वन बट में परिवर्तित कर या बदल कर negative सेंटेंस बनाए जाते हैं। यहाँ हम लोग टाइप 4A पढ़ रहे हैं। टाइप 4A में affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज करेंगे, affirmative सेंटेंस को negative में ट्रांसफॉर्म करेंगे और सीखेंगे कि एक ही बात को हम दो प्रकार से कैसे कह सकते हैं। Number 96, only Manish came to console me. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल मनीष ही मुझे सांत्वना देने के लिए आया। हिंदी में इसको दूसरे प्रकार से कह सकते हैं, मात्र मनीष ही मुझे सांत्वना देने के लिए आया। हिंदी में हम लोग इसको तीसरे प्रकार से भी कह सकते हैं, सिर्फ मनीष ही मुझे सांत्वना देने के लिए आया। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but Manish came to console me और इसका हिंदी अर्थ होता है मनीष के अलावा मुझे कोई भी सांत्वना देने नहीं आया। हिंदी में के अलावा के जगह को छोड़कर भी बोल सकते हैं, मनीष को छोड़कर मुझे कोई भी सांत्वना देने नहीं आया। Number 97, only the rich can buy this car. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल धनी व्यक्ति यह गाड़ी खरीद सकता है या सिर्फ धनी व्यक्ति यह गाड़ी खरीद सकता है या मात्र धनी व्यक्ति यह गाड़ी खरीद सकता है। हिंदी में इसी एक सेंटेंस को हम लोग तीन प्रकार से बोल सकते हैं। केवल के जगह हम सिर्फ लगाकर बोलेंगे या मात्र लगाकर बोलेंगे। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but the rich can buy this car और इसका हिंदी अर्थ होता है धनी व्यक्ति के अलावा कोई अन्य यह गाड़ी नहीं खरीद सकता है।
या धनी व्यक्ति को छोड़कर कोई अन्य यह गाड़ी नहीं खरीद सकता है, या धनी व्यक्ति के सिवा कोई अन्य व्यक्ति यह गाड़ी नहीं खरीद सकता है, या धनी व्यक्ति के सिवाय कोई अन्य व्यक्ति यह गाड़ी नहीं खरीद सकता है। इसी एक सेंटेंस को हम लोग हिंदी में चार प्रकार से बोल सकते हैं। के अलावा को हटाकर हमको छोड़कर लिख सकते हैं, या के सिवा लिख सकते हैं, ये या के सिवाय लिख सकते हैं। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि एक ही वाक्य को हम लोग दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं, एक affirmative में और दूसरा negative में, और दोनों का अर्थ एक ही होता है, अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अतः हम एक बात को दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ भी नहीं बदलता है। Number 98, only a fearless hunter can kill this tiger. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल एक साहसी शिकारी ही इस बाघ को मार सकता है, या केवल एक हिम्मत वाला शिकारी ही इस बाघ को मार सकता है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो वाक्य बनता है none but a fearless hunter can kill this tiger, और इसका हिंदी अर्थ होता है एक साहसी शिकारी के अलावा कोई दूसरा इस बाघ को नहीं मार सकता है, या एक हिम्मत वाला शिकारी के अलावा कोई दूसरा इस बाघ को नहीं मार सकता है। आप चाहें तो केवल के जगह पर आप मात्र लिख सकते हैं या सिर्फ लिख सकते हैं, और के अलावा के जगह पर को छोड़कर लिख सकते हैं या के सिवा लिख सकते हैं या के सिवाय लिख सकते हैं। इस प्रकार हम लोगों ने देखा कि एक ही बात को हम लोग affirmative में कह सकते हैं या negative में कह सकते हैं, और दोनों के अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Number 99, only a fool would do such a thing. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल एक मूर्ख ही ऐसा काम करेगा। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but a fool would do such a thing, और इसका हिंदी अर्थ होता है एक मूर्ख के अलावा कोई दूसरा ऐसा काम नहीं करेगा। यहां हम लोगों ने देखा कि दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, अतः हम किसी affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज कर सकते हैं और अर्थ भी नहीं बदलता है। Number 100, Only a fool can behave like this और इसका हिंदी अर्थ होता है केवल मूर्ख ही इस तरह का व्यवहार कर सकता है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but a fool can behave like this और इसका हिंदी अर्थ होता है मूर्ख के अलावा या मूर्ख के सिवाय कोई अन्य इस तरह का व्यवहार नहीं कर सकता है। यहाँ हम देखते हैं कि दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, अतः हम किसी भी बात को दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं और अर्थ में किसी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। Number 101, only a coward would flee from his duty या a coward alone would flee from his duty. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल कायर ही अपने कर्तव्य से भागेगा, सिर्फ कायर ही अपने कर्तव्य से भागेगा। ओनली ए कावर्ड के जगह पर हम ए कावर्ड एलोन भी लिख सकते हैं। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but a coward would flee from his duty और इसका हिंदी अर्थ होता है कायर के अलावा, कायर को छोड़कर, कायर के सिवा, कायर के सिवाय कोई अन्य अपने कर्तव्य से नहीं भागेगा। यहाँ हम देखते हैं कि affirmative और negative दोनों ही सेंटेंसों का अर्थ एक ही होता है, अतः हम किसी affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज कर सकते हैं और अर्थ भी नहीं बदलता है। इस प्रकार हम देखते हैं कि एक ही बात को हम लोग दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ भी नहीं बदलता है। Number 102, only Mohit came to see me, केवल मोहित मुझसे मिलने के लिए आया। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but Mohit came to see me और इसका हिंदी अर्थ होता है मोहित के अलावा कोई अन्य मुझसे मिलने के लिए नहीं आया। यहाँ दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है। आप दोनों सेंटेंस में कोई भी एक सेंटेंस कहेंगे तो दोनों का मतलब एक ही होता है, दोनों का अर्थ एक ही होता है। अतः हम किसी भी affirmative सेंटेंस को negative में इंटरचेंज कर सकते हैं और अर्थ भी नहीं बदलता है। इस प्रकार हम आपको बोल सकते हैं कि आप एक ही बात को दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होता है, मतलब में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। Number 103, only graduates need apply, इसका हिंदी अर्थ होता है केवल स्नातकों को आवेदन देने की आवश्यकता है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but graduates need apply. इसका हिंदी अर्थ होता है स्नातकों के अलावा किसी अन्य को आवेदन देने की आवश्यकता नहीं है। यहाँ हम देखते हैं जब affirmative में ओनली रहता है तो इसको बदलकर negative में आप नन बट लिख सकते हैं। हमेशा ओनली का प्रयोग नाउन से पहले किया जाता है। यदि हम चाहते एलोन का प्रयोग यहाँ करना तो ग्रेजुएट्स के बाद अलोन लगाते और इस सेंटेंस को पढ़ते ग्रेजुएट्स अलोन नीड अप्लाई। और इस सेंटेंस को भी हम इसी प्रकार से बदल सकते हैं, none but graduates need apply या no one but graduates need apply. हम लोग यहाँ देखते हैं कि हिंदी में केवल affirmative सेंटेंस को ही हम लोग तीन प्रकार से लिख सकते हैं। केवल को हटाकर मात्र भी लिख सकते हैं या सिर्फ भी लिख सकते हैं। और negative में जो सेंटेंस है इसको हम लोग पांच प्रकार से बोल सकते हैं। के अलावा को हटाकर के अतिरिक्त लिख सकते हैं, को छोड़कर लिख सकते हैं, के सिवाय लिख सकते हैं, के सिवा लिख सकते हैं। इस प्रकार हम देखते हैं कि हम एक ही बात को दो प्रकार से बोल सकते हैं, एक affirmative में एक negative में। अर्थात हम किसी भी सेंटेंस को affirmative से negative में बदल सकते हैं और अर्थ में या आशय में या भाव में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। 104, only a millionaire can afford such extravagance. और इसका हिंदी अर्थ होता है केवल करोड़पति ही ऐसा फजूल खर्ची वहन कर सकता है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but a millionaire can afford such extravagance. और इसका हिंदी अर्थ होता है करोड़पति के अलावा कोई दूसरा ऐसा फजूल खर्ची वहन नहीं कर सकता है। यहां हम देखते हैं कि एक ही वाक्य को हम लोग, एक ही बात को हम लोग बिना अर्थ में बदलाव किए हुए दो प्रकार से लिख सकते हैं, दो प्रकार से कह सकते हैं। अतः हम किसी भी affirmative सेंटेंस को negative में बिना अर्थ में बदलाव किए हुए ही बदल सकते हैं। 105, only you can solve this problem. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल तुम ही, केवल तुम ही इस समस्या को हल कर सकते हो। सिर्फ तुम ही इस समस्या को हल कर सकते हो, मात्र तुम ही इस समस्या को हल कर सकते हो।
जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but you can solve this problem, और इसका हिंदी अर्थ होता है तुम्हारे अलावा कोई अन्य इस समस्या का हल नहीं कर सकता है या कर सकते हैं। यहां हम देखते हैं कि दोनों ही वाक्यों का मतलब एक ही होता है, अतः आप किसी भी affirmative सेंटेंस को बिना अर्थ में परिवर्तन किए negative में इंटरचेंज कर सकते हैं। अतः हम किसी भी बात को बिना अर्थ को बदले दो प्रकार से बोल सकते हैं, दो प्रकार से लिख सकते हैं। Number 106, only Neha has inspired me to write this book. इसका हिंदी अर्थ होता है इस किताब को लिखने के लिए केवल नेहा ने मुझे प्रेरित किया है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but Neha has inspired me to write this book. इसका हिंदी अर्थ होता है इस किताब को लिखने के लिए नेहा के अलावा किसी अन्य ने मुझे प्रेरित नहीं किया है। यहाँ हम देखते हैं कि जब हम लोग affirmative से negative में सेंटेंस को इंटरचेंज करते हैं तो अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अतः हम किसी भी बात को दो प्रकार से कह सकते हैं, दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। Number 107, only the brave या the brave alone deserve the fair. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल बहादुर व्यक्ति ही निष्पक्ष होता है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but the brave deserve the fair. इसका हिंदी अर्थ होता है बहादुर व्यक्ति के अलावा कोई अन्य निष्पक्ष नहीं होता है। हम यहां देखते हैं कि दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, दोनों ही वाक्यों का मतलब एक ही है। अतः हम किसी भी affirmative सेंटेंस को negative में बिना अर्थ में परिवर्तन किए हुए बदल सकते हैं। अर्थात हम किसी भी बात को दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। बस आपको ध्यान यह रखना है कि जब हम लोग ओनली का प्रयोग करते हैं affirmative में तो negative में नन बट का करते हैं, या जब हम affirmative में अलोन का प्रयोग करते हैं तो negative में नन बट का प्रयोग करते हैं। Number 107, only the brave या the brave alone deserve the fair. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल बहादुर व्यक्ति ही निष्पक्ष होता है। जब इस सेंटेंस को हम लोग affirmative से negative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है none but the brave deserve the fair. इसका हिंदी अर्थ होता है बहादुर व्यक्ति के अलावा कोई अन्य निष्पक्ष नहीं होता है। हम यहाँ देखते हैं कि दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही है, दोनों ही वाक्यों का मतलब एक ही है। अतः हम किसी भी affirmative सेंटेंस को negative में बिना अर्थ में परिवर्तन किए हुए बदल सकते हैं। अर्थात हम किसी भी बात को दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। बस आपको ध्यान यह रखना है कि जब हम लोग ओनली का प्रयोग करते हैं affirmative में तो negative में नन बट का करते हैं, या जब हम affirmative में अलोन का प्रयोग करते हैं तो negative में नन बट का प्रयोग करते हैं। टाइप फोर बी, इस टाइप फोर बी में हम लोग केवल उन वाक्यों का अध्ययन करेंगे जिसको हम लोग negative से affirmative में इंटरचेंज करेंगे। यह चौथे प्रकार का वाक्य है। Number hundred and eight, none but a child could talk like this. इसका हिंदी अर्थ होता है बच्चा के अलावा कोई अन्य ऐसी बात नहीं कर सकता था। जब इस सेंटेंस को हम लोग negative से affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है only a child could talk like this, और इसका हिंदी अर्थ होता है केवल बच्चा ही ऐसी बात कर सकता था। यहाँ दोनों वाक्यों के अर्थ में, यहाँ दोनों वाक्यों के मतलब में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं है, किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं है। अतः आप किसी भी negative सेंटेंस को अर्थ में बिना किसी प्रकार के परिवर्तन किए हुए ही affirmative में बदल सकते हैं। अर्थात आप किसी भी बात को बिना अर्थ में बदलाव किए हुए ही दो प्रकार से बोल सकते हैं। Number hundred and nine, no one but Sachin can help us. इसका हिंदी अर्थ होता है सचिन को छोड़कर कोई भी हमारी मदद नहीं कर सकता है। यहाँ हम को छोड़ के जगह पर के अतिरिक्त भी लिख सकते हैं, के अलावा भी लिख सकते हैं, के सिवा भी लिख सकते हैं, के सिवाय भी लिख सकते हैं। सभी का अर्थ एक ही होगा। और जब इस negative सेंटेंस को हम लोग affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है only Sachin can help us, और इसका हिंदी अर्थ होता है केवल सचिन ही हमारी मदद कर सकता है। केवल को हटाकर हम लोग सिर्फ भी लिख सकते हैं, मात्र भी लिख सकते हैं, और सभी का अर्थ एक ही होगा। और हम लोगों ने यह भी देखा कि अंग्रेजी में नो वन बट के जगह पर हम नन बट भी लिख सकते हैं और ओनली के जगह पर सचिन एलोन भी लिख सकते हैं। लेकिन ओनली का प्रयोग पहले होता है, यदि हम एलोन लिखते तो सचिन के बाद होता।
यहाँ हम लोगों ने देखा कि किसी भी negative सेंटेंस को बिना अर्थ में परिवर्तन किए हुए ही हम लोग affirmative में इंटरचेंज कर सकते हैं। अतः एक ही बात को हम लोग दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में भी बदलाव नहीं होता है। 110 none but Ram can do it. इसका हिंदी अर्थ होता है राम के अलावा कोई अन्य यह नहीं कर सकता है। जब इस negative सेंटेंस को हम लोग affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है only Ram can do it. इसका हिंदी अर्थ होता है केवल राम ही यह कर सकता है। यहाँ हम लोग बिना अर्थ में किसी प्रकार का परिवर्तन किए हुए ही किसी भी negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज कर सकते हैं। अतः हम किसी भी बात को दो प्रकार से बोल सकते हैं और अर्थ में भी किसी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। 111 none but Ram could break bow of Lord Shiv. इसका हिंदी अर्थ होता है राम के अलावा कोई भी शिव के धनुष को नहीं तोड़ सका। जब इस negative सेंटेंस को हम लोग affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है only Ram could break the bow of Lord Shiv. और इसका हिंदी अर्थ होता है केवल राम ही शिव के धनुष को तोड़ सके। यहाँ हम लोगों ने देखा दोनों ही वाक्यों का अर्थ एक ही होता है। अतः हम किसी भी negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज कर सकते हैं और अर्थ भी नहीं बदलता है। अर्थात हम किसी भी बात को दो प्रकार से बिना अर्थ को बदले हुए ही बोल सकते हैं। 112 none but you wanted to help her. इसका हिंदी अर्थ होता है तुम्हारे अलावा कोई अन्य उसकी मदद करना नहीं चाहता था। जब इस सेंटेंस को हम लोग negative से affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है only you wanted to help her. और इसका हिंदी अर्थ होता है केवल तुम ही उसकी मदद करना चाहते थे। यहाँ दोनों वाक्यों के अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं है। अर्थात हम किसी भी negative सेंटेंस को affirmative में इंटरचेंज कर सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। अतः हम कह सकते हैं कि किसी भी बात को हम दो प्रकार से व्यक्त कर सकते हैं बिना अर्थ में परिवर्तन किए हुए ही। 113 none but a mother can love her child so well. इसका हिंदी अर्थ होता है मां के अलावा कोई अन्य अपने बच्चा से इतनी अच्छी तरह से प्यार नहीं कर सकती है। यहाँ आप के अलावा के जगह पर के अलावा, के सिवा, के सिवाय को छोड़कर, के अतिरिक्त लिख सकते हैं।
यानी के अलावा के बदले के सिवा भी लिख सकते हैं, के सिवाय भी लिख सकते हैं, को छोड़कर भी लिख सकते हैं, के अतिरिक्त भी लिख सकते हैं। हिंदी में ही इस वाक्य को आप लोग पांच प्रकार से बोल सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। जब इस सेंटेंस को हम लोग negative से affirmative में इंटरचेंज करते हैं तो सेंटेंस बनता है only a mother can love her child so well, और इसका हिंदी अर्थ होता है केवल मां ही अपने बच्चा से इतनी अच्छी तरह से प्यार कर सकती है। यहां हम लोगों ने देखा कि एक ही बात को हम लोग negative में भी बोलते हैं और affirmative में भी बोलते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अतः आप किसी भी वाक्य को negative से affirmative में इंटरचेंज कर सकते हैं बिना अर्थ को बदले। अर्थात हम एक ही बात को दो प्रकार से बोल सकते हैं, एक negative में दूसरा affirmative में, या एक affirmative में दूसरा negative में, और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अर्थ में किसी भी प्रकार का बदलाव नहीं होता है। डियर स्टूडेंट्स, इस चौथे वीडियो में हम लोगों ने चौथे प्रकार के वाक्यों को affirmative से negative और negative से affirmative में बदलना सीखा और देखा कि वाक्य के मतलब में, वाक्य के अर्थ में, वाक्य के भाव में किसी भी प्रकार का बदलाव, किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है। अतः हम एक ही बात को दो प्रकार से कह सकते हैं और अर्थ में किसी भी प्रकार का परिवर्तन नहीं होता है, अर्थात दोनों का मतलब एक होता है। डियर स्टूडेंट्स, अब मेरी अगली भेंट आपसे अगले वीडियो में होगी। तब तक के लिए बाय बाय।